दोस्तों कैसे हैं आप लोग उमीद करती हूँ आप सभी अच्छी हूंगे आज हम बात करने जा रहे हैं एक भारती टेलिवीजन एक्ट्रेस अकांग्शा पूरी के लाइफ स्टाइल के बारे में आज हम आपको अकांग्शा पूरी के बारे में पूरी जानकारी बताएंगे कि उन्होंने अपनी पढ़ाई कहां से की है आज कल वे क्या कर रही हैं उनकी पसंदीदा चीजों के बारे में भी जानेंगे उनकी कुल संपत्ती के बारे में भी जानेंगे उनके घर और का इनके बारे में भी जानेंगे और लास्ट में हम उनकी कुछ अंसुनी बातों के बारे में भी बताएंगे कुल मिलाकर ये वीडियो काफी इंट्रस्टिंग होने वाली है अगर आपको अकांग्शा पूरी अच्छी लगती हैं तो अभी से ही वीडियो को लाइक करके एक कॉम में निभाए गए अपने पारवती के रूल के लिए मशूर है उन्होंने केलेंडर गर्ल्स एलेक्स पांदियन स्टूती द लॉर्ड एंड लॉर्ड जैसी फिल्मों में भी काम किया है अकांग्शा मूल रूप से इंदोर की रहने वाली है और 2010 से ग्लैमर इंडस्ट्री मे सक्रिये हैं दोस्तों इनका रियल नाम है अकांग्शा पूरी सेलिब्रेटी नाम अकांग्शा प्रोफेशन से वो एक भारती टेलिवीजन एक्ट्रेस हैं अकांग्शा पूरी का चम 26 जुलाई 1988 को इंदोर में हुआ था आईए जान लेते हैं इनकी एजुकेशन के बारे म अब बात करते हैं इनकी फिजिकल स्टेटस के बारे में इनकी हाइट है पांस फीट आठ इंच बेट है थावन किलोग्राम बाडी मेजरमेंट है चौनतिस सताइस च्छतिस इनकी आखों का रंग गहरा भूरा है और बालों का रंग काला है नेशनलिटी से यह एक इंडियन और रिलीजिन से हिंदू है अब बात कर लेते हैं इनकी पसंदीदा चीचों के बारे में इनके पसंदीदा बिनेता सलमान खान और शारुक खान है पसंदीदा बिनेत्री एश्वर राय और काजोल पसंदीदा फिल्म हम आपके हैं कौन पसंदीदा गायक लता मंगेशकर औ पसंदीदा रंग काला पसंदीदा कार मर्सिरीज बिंस पसंदीदा जगा गुवार लंदन आईए जान लेते हैं इनकी फैमिली के बारे में अकांग्शापुरी के पिता आरेक पुरी असेस्टन कमिशनर है जबकि उनकी माता चित्रा पुरी एक जोच्छी है अब इनकी पुर्सनल लाइफ के बारे में जान लेते हैं अकांग्शापुरी अभी सिंगल है 2017 से 2019 के बीच में बिग बॉस के फैम पारस चापड़ा को डेट कर रही थी पर कुछ पुर्सनल प्राब्लम्स के कारण यह दोनों अलग हो गए है अब बात करते हैं इनके करियर के बारे में चंदीगर में आडिशन देने के बाद अकांग्शा एरोस्टर्स के लिए चुनी गई जिसके बाद वे बैंगलूरू शिफ्ट हो गई जोब के दुरान अकांग्शा की दोस्त ने उन्हें मॉडलिंग करने की सला दी जिसके बाद वे बैंगलूरू से मॉंबई आ गई मॉंबई में उन्हें टेलिवीजन कमर्शियल और मॉडलिंग करना शुरू किया मॉंबई शिफ्ट होने के बाद उन्हें साउथ की कई फिल्में की और मदर बंडार करकी केलेंडर गर्ल्स में एक एहम भूमिका निभाई अकांग्शा इस समय अपने टेलिवीजन करियर पर फूकस कर रही है साल 2015 में उन्हें अमर अकबर एंथिनी फिल्म के लिए चुना गया था जो नादिर शाद्वारा निर्देशित एक मल्यालम भाशा की कॉमेडी थ्रिलर फिल्म है अगर हम इनकी कार के बारे में बात करें तो उनके पास ताता की नेक्सिन कार है अगर हम उनके घर की बात करें तो आज कल वैं अपने करियर के कारण मुंबई के कारिशान अपार्टमेंट में रह रही है आईए जानते हैं इनका नेट वर्थ कितना है सूत्रों के अनुसार अकांग्शापूरी की कुल संपत्ति के बारे में बात करें तो वर्थ ट्वी शो के एक एपिसोड के लिए लगबग 60,000 से लेकर 70,000 रुपे तक चार्ज करती है और एक फिल्म करने के लिए लगबग 20 लाग से 30 लाग रुपे चार्ज करती है अकांग्शापूरी की कमाई मुक्के स्त्रोथ टेलिवीजन शो, विग्यापन, संगीत, अल्बम और फिल्मे है इन सारे स्त्रोथ के मताबिक अकांग्शापूरी की नेट पर अंदाज 6-8 करोड जितनी है वैसी यह एक अनुमाने तरकम है आईए जान लेते हैं उनकी कुछ अंसुनी बाते तेलेवीडर इंडस्ट्री में आने जे पहले वै एर होस्टिस के रूप पे काम कर चुकी है अकांग्शाप ने अपने करियर की शुरुआत फिल्म एलेक्स पांदियन से की थी जो की साल 2013 में रिलीस हुई जोप के दुरान उन्होंने करीब सो से भी जादा टीवी कमर्शिल किये है उन्होंने हिंदी के लावा मल्ले आलम का नड़ तमिल और तेलेगू फिल्मों में भी काम किया है अकांग्शाप ने चोटे पर्दे पर भी काम किया है वो विग्न हरता गनेश सीरियल में पारवती का रोल निभा चुकी है अकांग्शाप सोशल मीडिया पर भी खूब एक्टिव रहती है उनके इंस्टाग्राम पर लाखो फॉलोवर्स है तो यह थी अकांग्शापुरी की लाइस्टेल वीडियो अगर आप अकांशापुरी के फैन है तो इस वीडियो को लाइक कर दे और कमेंट बॉक्स में यह जरूर बताएं कि आप अगली वीडियो में किसके लाइस्टेल के बारे में जानना चाहेंगे अगर आप इस चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे